राज्य सरकार का 7 मई को जारी पदोन्नति में आरक्षण रद्द करने का फैसला संविधान के प्रावधानों का उल्लंघन है। राज्य के ऊर्जा मंत्री और अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के अनुसूचित जाति विभाग के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर नितिन राउत ने इस फैसले के खिलाफ हर स्तर पर आंदोलन शुरू करने का फैसला महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस के अनुसूचित जाति विभाग के बैठक में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में लिया गया। डॉक्टर राउत की विशेष उपस्थिति में यह बैठक आयोजित की गई थी। बैठक को संबोधित करते हुए डॉक्टर राउत ने इस फैसले के खिलाफ आंदोलन की जरूरत पर जोर दिया। राज्य सरकार ने उन्नीस सौ चौहत्तर से लागू पदोन्नतियों में आरक्षण को रद्द करने का निर्णय लिया है। महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अनुसूचित जाति विभाग ने इस फैसले के खिलाफ आंदोलन की भविष्य की दिशा पर चर्चा करने के लिए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से कांग्रेस नेताओं और अनुसूचित जाति विभाग के जिला अध्यक्षों की बैठक बुलाई। बैठक में पूर्व सांसद डॉक्टर भालचंद्र मुंगेकर, पूर्व मंत्री चंद्रकांत हंडोरे, अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के सचिव संपत कुमार, महाराष्ट्र के एसएससी प्रभारी मनोज बागड़ी, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता भाई नगराले, विजय आंबोरे उपस्थित थे। इस समय इस फैसले के पीछे स्पष्ट भूमिका और भविष्य में इस निर्णय के परिणाम की बुनियादी संरचना पिछड़े वर्ग के कर्मचारियों की पदोन्नति में आरक्षण के लिए 2001 से प्रयास किए जा रहे हैं। नतीजतन 2004 में महाराष्ट्र विधानसभा द्वारा ऐसा प्रस्ताव पारित किया गया था। तदनुसार 25 मई 2004 को सरकारी संकल्प जारी किया गया था। इस फैसले को चुनौती दी गई थी। इस संबंध में जहां राज्य सरकार की विशेष अनुमति याचिका सुप्रीम कोर्ट में लंबित है, वहीं राज्य सरकार ने 7 मई को यह आदेश जारी किया है, जिससे राज्य में पिछड़े वर्ग के कर्मचारियों की पदोन्नति में हड़कंप मच गया है। यह बताते हुए कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने हमेशा पिछड़े वर्गों के हितों पर विचार किया है। डॉक्टर राउत ने कहा, कुछ महीने पहले सोनिया गांधी ने मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को पत्र भेजकर पिछड़े वर्गों के हितों की रक्षा करने का आग्रह किया था। कहा गया कि इसके लिए ठोस कदम उठाने की जरूरत है, लेकिन राज्य सरकार के स्तर पर ऐसा नहीं हुआ। अगली दिशा तय करने के लिए जरूरी है कि महाविकास आघाड़ी के सभी नेताओं से मुलाकात कर उन्हें दलित समाज में बढ़ते असंतोष से अवगत कराया जाए। राउत ने इस बार सुझाव दिया। आंदोलन के चार बिंदु। इस समय डॉक्टर राउत ने कहा कि चार सूत्रीय आंदोलन की जरूरत है। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के साथ बैठक, कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले, राजस्व मंत्री बाला साहेब थोरात और वरिष्ठ मंत्री अशोक चव्हाण के साथ बैठक, उप मुख्यमंत्री अजित पवार से मुलाकात कर उन्हें आश्वस्त करना कि जीआर असंवैधानिक है। सभी नेताओं ने इन सुझावों पर सहमति जताई। इस समय डॉक्टर भालचंद्र मुंगेकर, ने कहा कि कुछ लोग पदोन्नति में आरक्षण हटाने और दलितों के बीच कांग्रेस पार्टी की छवि खराब करने के लिए कड़ी मेहनत कर रहे हैं। पूर्व मंत्री चंद्रकांत हंडोरे ने कहा कि विरोध के लिए सड़कों पर उतरने की जरूरत है। साथ ही संपत कुमार अखिल भारतीय उन्होंने कहा कि कांग्रेस कमेटी के माध्यम से इस आंदोलन को पूरा समर्थन दिया जाएगा। कार्यक्रम का संचालन जितेंद्र देहाड़े ने किया और प्रशांत पवार ने धन्यवाद दिया। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसे की रिपोर्ट, BCN news nagpur.